नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel 3G farming पर। आज हम madhya pradesh में उत्पन्न हुई नस्लों पर चर्चा करेंगे जिनका विकास madhya pradesh पर हुआ। पहली है nimadi नस्ल। जैसा कि आप नाम सुनकर के ही जान सकते हैं कि इस नस्ल का लेना देना निमाड़ क्षेत्र से है। इस नस्ल के पशु खरगोन ज़िले में बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं और इस नस्ल को पशु प्रजनन फार्म इंदौर और सिमरौल में नस्ल सुधार के लिए रखा गया है। दूसरी नस्ल है मालवी नस्ल। इस नस्ल के पशु madhya pradesh के शाजापुर, भोपाल और मंदसौर में पाए जाते हैं। यह दो ही ब्रीड हैं जो पूरे madhya pradesh में ऑन डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड हैं। इनके अलावा पूरे भूभाग में और कहीं भी ऐसी कोई ब्रीड नहीं है जिसका कोई आधिकारिक तौर पर रिकॉर्ड मिले। इसके अलावा कुछ नस्ल ऐसी हैं जो madhya pradesh में अपनी कार्य क्षमता के चलते पाली गई हैं, जैसा कि हरियाणा नस्ल। इसका मूल स्थान भारत का हरियाणा राज्य है, लेकिन अपनी कार्यकुशलता के चलते इनको madhya pradesh के लगभग आधे हिस्से में पाला जाता था। यह गायें अच्छा दूध भी देती थीं और इनके बैल अच्छे कृषि कार्य हेतु उपयोगी माने जाते थे। दूसरा है राजस्थान से सटा हुआ इलाका। इस इलाके में नागौरी नस्ल के पशु पाले जाते थे, जो कि अपनी कार्य क्षमता के लिए पूरे भारत में माने हुए पशु होते थे। तीसरा है गिर नस्ल। इस नस्ल के पशु शौकिया तौर पर महाराष्ट्र और गुजरात से लगे हुए सीमावर्ती इलाकों में पाले जाते थे। इनकी कार्य कुशलता इतनी अधिक थी कि इन नस्ल के पशुओं को पालना उपयोगी था।